ख़वरों आगे बढ़ेंगे बात करेंगे वराणरसी की वराणरसी की ग्यानवापी परिसर के वैग्यानिक सर्वे का आज तीसरा दिन है ASI के एक टीम सर्वेक्षण के लिए ग्यानवापी मजजित परिसर में मौजूद रही है वहीं सर्वे के दोरान ग्यानवापी परिसर के आसपास सुरक्षा कड़ी कर दी गई है कल सर्वे के दोरान हिंदू प्रतीक मिलने की बात सामने आई है और अभी तक व्यास परिवार वाले तैखाने में सर्वेक्षन की टीम अभी पहुंच नहीं पाई है ग्यानवापी परिसर में कुल चार तैखाने हैं जिसमें एक व्यास परिवार के कबजे में है और दूसरा मुसलिम पक्ष के कबजे में है वजु खाने को छोड़कर पूरे परिसर का सर्वे किया जाएगा आपको बताते चले कि तैखाने के खंभो का भी सर्वे किया जाएग और इस ख़वर पर अधिक जानकारी के साथ हमारे संबाद दाता धर्वेंद्र पांडे हमारे साथ सीधा लाइब जुड़ गए हैं धर्वेंद्र अभी क्या कुछ तस्वीर दिखाई दे रही है वहां पर ताजा तस्वीर भागों ना तर्वे और रूंच के पहले के साथ है भुबच के नीचे के दिवार के घुटा है इसको सर्वे किया गया वीडियोक्रोड़ुम्रफि मैपिंग्ग तमाम हैं तर्वे पुरे पुरे पर लुंद्र हो चुका है लंग दूतरी हिच्चे में जूतरे बार पींद्र बताया जा रहा है धरविंद की जो तैखाने का सर्वे किया गया है उसमें तमाम प्रतीक मिले हैं कलाकृतियां मिली हैं त्रशूल मिले हैं बता है कि जो कल सर्वे किया गया है और आज ये भी बताया सकता है था खाने की जो चेत्र है तिन हिस्सें के बटे हुए हैं दो चेत्र उत्तरी लिसा में हैं और दच्छली चेत्र में है जिसको लेकर के हिंदू परच्छारू का मानना है कि सर्वे को कराई जाने से हिंदू परच्छों के साथ के साथ कादी साथ की मिलने की उमीद है चले बहुत बहुत शुक्रे आपका तमाम जानकारी साजा करने के लिए हमारे साथ जोड़ने के लिए बतादे चले कि ग्यानवापी का सर्वे जो है वो लगातार जारी है और इसमें तमाम खुलासे भी हो रहे हैं बताया जारा है कि तैखाने का जो सर्वे किया गया यहां से कई कलाकृतियां और तर्शूल भी बरामत हुए हैं फिलाल अभी सर्वे लगातार जा रही है फिलाल मेरे साथ अभी के लिए बस अतना ही देश तुनिया की तमाम खबरे देखने के लिए देखते रहे न्यूस वाश इंडिया